Welcome students, class Turbellaria का आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे exchange with the environment. First हम देखते हैं इनका respiratory system. इनके respiratory system में इनके पास कोई भी रिस्पायरेटरी ऑर्गन जो है वो प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन इनमें जो रिस्पायरेटरी गैसेस हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस है और ऑक्सीजन है, तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन है वो एक्सचेंज होता है इनका इनकी बॉडी वॉल से बाय डिफ्यूजन। सो जो रिस्पिरेटरी गैसेस हैं उनका एक्सचेंज जो है वो बॉडी वॉल से होता है बाय डिफ्यूजन। नेक्स्ट है मेटाबॉलिक वेस्ट। मेटाबॉलिक वेस्ट क्या होता है? जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है जैसे सेलुलर रिस्पिरेशन है, तो सेलुलर रिस्पिरेशन में जो सब्सटेंस बच जाते हैं, जो सब्सटेंस बच जाते हैं जिनको एनिमल यूज़ नहीं करते, तो उस सब्सटेंस को हम कहते हैं मेटाबॉलिक वेस्ट। सो जो मेटाबॉलिक वेस्ट है इनका वो भी डिफ्यूजन के ज़रिए ही बॉडी से रिमूव हो जाता है। इनका जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो अमोनिया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑस्मो रेगुलेशन की। ऑस्मो रेगुलेशन कहते हैं वाटर और आइंस की कंसंट्रेशन को बॉडी में बैलेंस करना। सो ऑस्मो रेगुलेशन में फर्स्ट आता है मरीन इन्वायरमेंट। मरीन इन्वायरमेंट में क्या होता है कि ये जो एनिमल्स हैं ऑस्मोटिक होते हैं, यानी इनमें साल्ट और इनमें आइंस और वाटर की कंसंट्रेशन जो है वो क्या होती है, बैलेंस होती है अंदर और बाहर, पानी में और इनकी बॉडी में वाटर और आइंस कंसंट्रेशन बैलेंस होती है। That's why it's called osmotic equilibrium with the environment. Next है फ्रेश वाटर। तो फ्रेश वाटर में क्या होता है कि इन्वर्टिब्रेट जो होते हैं वो हाइपरटॉनिक होते हैं टू the aquatic environment, यानी बाहर जो है वो सोल्यूट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। सो, ये पानी जो है ये अपटेक करते हैं, ये पानी जो है वो लेते हैं बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट। सो हम कह सकते हैं कि इनको आयन और वाटर की जो कंसंट्रेशन होती है अपनी बॉडी के अंदर उसको रेगुलेट करने की ज़रूरत होती है। So evolutionary point of view से कि जब इन्होंने मरीन इन्वायरमेंट से फ्रेश वाटर इन्वायरमेंट में मूव करना हो, मरीन से फ्रेश वाटर इन्वायरमेंट की तरफ मूवमेंट के लिए इनको अपने स्ट्रक्चर को मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ी। अपना जो स्ट्रक्चर है एक्सक्रीटरी उसको मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि फ्रेश वाटर में इन्वायरमेंट जो है वो डिफरेंट होता है और मरीन में डिफरेंट होता है। That's why अपने स्ट्रक्चर को इन्हें मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ी। तो इनका जो स्ट्रक्चर मॉडिफाई किया हुआ हमें मिला वो है प्रोटोनेफ्रीडिया।
excretory structure जिसे प्रोटोनेफ्रीडिया कहा गया है, जो कि मॉडिफाइड है। अब प्रोटो का मतलब होता है फर्स्ट और नेफ्रस हम कहते हैं किडनी को। सो, ये फर्स्ट किडनी है जो कि phylum platyhelminthis में बनी। सो प्रोटोनेफ्रीडिया जो है इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो ये किस तरह के होते हैं, तो ये होता है नेटवर्क होता है ट्यूब्यूल्स का। ये नेटवर्क होता है ट्यूब्यूल्स का, एक नेटवर्क होता है। जैसे ये डायग्राम में है तो ये नेटवर्क बना हुआ है, जाल बना हुआ है बॉडी के दोनों साइड्स पर। ये इसकी इंटायर लेंथ में बॉडी के दोनों साइड्स पे एक नेटवर्क होता है ट्यूब्यूल्स का, जिसे हम प्रोटोनेफ्रीडिया कहते हैं। अब ये जो नेटवर्क है ट्यूब्यूल्स का, इस नेटवर्क जो ट्यूब्यूल्स के दोनों साइड पे छोटी-छोटी ब्रांचेस निकली हुई हैं। ये जो छोटी-छोटी ब्रांचेस हैं इन्हें हम फ्लेम सेल्स कहते हैं। इन्हें हम फ्लेम सेल्स ही क्यों कहते हैं, क्योंकि इनका जो स्ट्रक्चर है वो कैंडल फ्लेम की तरह होता है। ये जो है इनका जो स्ट्रक्चर है वो कैंडल फ्लेम की तरह होता है, दैट्स वाई हम इनको फ्लेम सेल्स कहते हैं। अब अगर हम एक फ्लेम सेल को बड़ा करके देखें तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से हमारे पास आता है। ये जो फ्लेम सेल है इनके पास फ्लेम सीलिया प्रेजेंट्स होते हैं। इनकी ट्यूब्यूल्स पे यहाँ पे एक पोर होता है जिसे हम फेनेस्ट्रेशन कहते हैं। ये जो पोर होता है यहाँ से फ्लूइड जो होता है, जो वेस्ट होता है, वो इसकी बॉडी में दाखिल होता है। तो ये इसकी कैविटी में जो फ्लूइड होता है वो इस फेनेस्ट्रेशन से इस फ्लेम सेल्स के अंदर क्या होता है, दाखिल होता है, इन ट्यूब्यूल्स के अंदर दाखिल होता है। सो इस सुराख से, इस फेनेस्ट्रेशन से जो फ्लूइड है वो एंटर होगा। जब फ्लूइड यहाँ पर एंटर होगा तो ये जो सीलिया होते हैं फ्लेम के, ये बीटिंग कर रहे होते हैं, ये बीट करते हैं, मुसलसल मूव कर रहे होते हैं। सो इनकी बीटिंग से क्या होगा कि इस फ्लूइड पर प्रेशर पड़ेगा और प्रेशर जो है, प्रेशर से क्या होगा, ये फ्लूइड जो है इस ट्यूब के ल्यूमन में मूव करेगा। ये जो है ये ल्यूमन है इस ट्यूब का, तो यहाँ पर जो है फ्लूइड मूव कर जाएगा और नेफ्रीडियोपोर की तरफ चला जाएगा। नेफ्रीडियोपोर जो है ये स्मॉल ओपनिंग है जो बा-, बॉडी से बाहर जो है ये खुलती है। अब नेक्स्ट है nervous system and sense organ. अब इनका nervous system कैसा होता है, फर्स्ट हम देखते हैं प्रिमिटिव फ्लैट वर्म्स में। जो प्रिमिटिव फ्लैट वर्म्स हैं जैसे ऑर्डर Acoela है, तो जो ऑर्डर Acoela है इसमें जो nervous system होता है वो नर्व प्लेक्स की सूरत में होता है। नर्व प्लेक्स यानी नर्व नेट की तरह होता है, जैसे नर्व्स का एक नेट बना होता है, एक नर्व्स का एक जाल है, तो इसे हम कह देते हैं नर्व प्लेक्सस। सो ये रिजेंबल करता है नर्व नेट ऑफ नाइडेरिया।
ये जो नर्व प्लेक्सस हैं, इनके इंटीरियर एंड पे एक स्ट्रक्चर होता है जिसे statocyst कहा जाता है। statocyst जो है ये मैकेनो रिसेप्टर का फंक्शन अदा कर रहा होता है। मैकेनो रिसेप्टर जो है ये प्रेशर के रिसेप्टर्स हैं। जब इनके बॉडी पे कोई प्रेशर या फोर्स लगती है तो ये जो मैकेनो रिसेप्टर है ये एक्टिवेट हो जाते हैं। नेक्स्ट है polycladida। Polycladida जो है, polycladida में क्या होता है कि centralise nerve net with cerebral ganglia. अब ये नर्व का नेट होता है और सेंट्रल में क्या होता है, सेरिब्रल गैंग्लिया प्रेजेंट होता है। सेरिब्रल हम कहते हैं ब्रेन को और गैंग्लिया हम कहते हैं, गैंग्लिया हम कहते हैं न्यूरॉन की जो सेल बॉडीज़ होती हैं, जो न्यूरॉन की सेल बॉडी का जो कनेक्शन होता है उसे हम गैंग्लिया कहते हैं। सो बहुत सारी जो न्यूरॉन्स की बॉडी जो है जब आपस में मिलती हैं एक गैंग्लिया जो है वो वजूद में आता है। सो इनमें क्या होता है, सेंट्रलाइज सेरिब्रल गैंग्लिया होता है, जिसे हम प्रिमिटिव ब्रेन कहते हैं। अब नेक्स्ट है Tricladida. जो Tricladida है इसकी एग्जांपल प्लेनेरिया डिजेसिया यानी प्लेनेरिया है। इसमें भी क्या होता है, सब एपिडर्मल नर्व नेट होता है और बहुत सारे पेयर्स होते हैं लॉन्ग नर्व कार्ड्स के। जैसे कि हमारे पास डायग्राम है प्लेनेरिया की, इसमें क्या होती हैं, लेटर नर्व कार्ड्स प्रेजेंट्स होती हैं। अब ये जो हमें छोटी छोटी सी ये जो नज़र आ रही है इनको हम कहते हैं कमिशोर्स। कमिशोर्स इनका कहा ये एक्ट कर रही होती हैं पॉइंट ऑफ यूनियन के तौर पर, यानी ये दो जो लेटर नर्व कार्ड्स हैं, ये जो दो नर्व कार्ड्स हैं इनको क्या कर रही हैं, ये मिला रही हैं। अब ये जो है इन नर्व कार्ड और कमिशोर्स के एंड पे यहाँ पे एक रीजन होता है जिसे हम सेरिब्रल गैंग्लिया कहते हैं, यानी प्रिमिटिव ब्रेन्स। अब इसकी वो वाली न्यूरॉन जो प्रिमिटिव ब्रेन की तरफ जा रही हैं उनको हम कहते हैं सेंसरी न्यूरॉन, और वो वाली न्यूरॉन जो प्रिमिटिव ब्रेन से वापस आ रही हैं उन्हें हम कह देते हैं मोटर न्यूरॉन्स। और एसोसिएटेड या इंटरमीडिएट न्यूरॉन वो होती हैं जो इन दोनों को क्या कर रही होती हैं, कनेक्ट कर रही होती हैं, कनेक्शन का काम कर रही होती हैं। सो, ये जो है nervous system की इम्पोर्टेंट जो है वो मॉडिफिकेशन है, एडवांसमेंट है। सो nervous system की ये इम्पोर्टेंट जो है वो एडवांसमेंट है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं सेंस ऑर्गन की। तो इसकी बॉडी पे बहुत सारे टेक्टाइल और सेंसरी जो है वो सेल जो है वो प्रेजेंट होती हैं। इसकी बॉडी में सेंसरी और टेक्टाइल सेल जो है वो प्रेजेंट होती हैं, जिनका काम होता है टच में टच को डिटेक्ट करना, उसके अलावा वाटर के करंट्स को डिटेक्ट करना।
और बहुत सारे केमिकल्स होते हैं उनको डिटेक्शन में इनका रोल होता है। नेक्स्ट सेंसरी आर्गन है Auricels. Auricels जो है ये सेंसरी लोब्स हैं जो इसके हेड के दोनों साइड्स पे प्रेजेंट्स होते हैं। ये जो हमें नज़र आ रहा है स्ट्रक्चर ये Auricels का है जिसके हेड के दोनों साइड्स पर प्रेजेंट्स है। ये जो Auricels हैं यहाँ पर कीमियोरिसेप्टर्स बहुत ज़्यादा तादाद में प्रेजेंट्स होते हैं। ये जो कीमियोरिसेप्टर्स होते हैं इनका काम होता है फूड को, फूड जो है उसको डिटेक्ट करने में। अब नेक्स्ट है Ocelli यानी ऑसिलस। तो ऑसिलस जो हम कहते हैं ये जो आई स्पॉट्स हमें नज़र आ रहे हैं तो वो से टर्बेलेरियन में ये दो आई स्पॉट्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम Ocelli यानी ऑसिलस कहते हैं। अब ये जो Ocelli हैं ये जो है ये मूव करते हैं टुवर्ड द लाइट। सो ये मूव टुवर्ड द लाइट, लेकिन बहुत सारे जो टर्बेलेरियन हैं ये नेगेटिव फोटोटैक्सिस शो करते हैं, यानी ये away from the light move करते हैं। अब ये इसका स्ट्रक्चर की हम बात करें तो ये जो ऑसिलस है ये कप लाइक डिप्रेशन है जिसमें ब्लैक जो पिगमेंट है वो प्रेजेंट होता है। अब जो सेंसरी फोटोरिसेप्टर्स हैं वो क्या होते हैं, इनका एंड जो है वो कप लाइक डिप्रेशन में होता है जो लीव करती हैं और सेरिब्रल गैंग्लिया से क्या होती हैं, अटैच्ड हो जाती हैं।